नमस्कार भारत के पहले डिजिटल मुबाइल न्यूज चैनल मेट्रो टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ अनामिका बुलिटिन के शुरुआत करेंगे हेडलाइन से काबल में तालिबान का हमला विदेशियों के लिए बने गेस्ट हाउस को विस्पोटकों से भरे ट्रक से बनाया निशौना हाफिस सईद ने भारत के खिलाब फिर उगला जहर नवास सरकार से कहा राजनाद सिंख को मत आने दो पाकिस्तान तीन अगस्त को पाकिस्तान में है सार्क सम्मीलर इसलाम की मनमानी वेख्या करने वाले जोके नाइक पर कसेगा शिकंजा सुरक्षा एजनसियों ने पचपन आतंकियों की बनाई लिस्ट जाके नाइक के भाशनों से पेरिट थे आतंकी और आज लोक सभा में बुलंच शेहर गैंग रेप का मुद्दा उठाएंगी बीजेपी राज्य सभा में भी हंगामी के असार सीम अखिलेश श्यादफ कर सकते हैं पीड़तों से मुलाकार बुलंच शेहर में मा बेटी के साथ हुई गैंग रेप और लूट की घटना पर प्रशासन निकड़ा फैसला करते हुए बुलंच शेहर के SSP सहित साथ अफसरों को निलंबित कर दिया है प्रदेश के प्रमुक्स अचीव करी है देवाशृष पांडा के अनुसार ये फैसला डीजीपी की रिपोर्ट के अधार पर लिया गया है बुलंच शेहर के SSP वैभव कृष्ण, SPCT, COCT सहित दो थानों के SO समेत कुल साथ को निलंबित किया गया है गौर्टलब है कि घठना के बाद बनते राजुनितिक दबाव के बीच सीम अखिलेश वैदव ने खुद मामले का संग्यान लिया था और कारवाई के लिए 24 घंटे का वक्त दिया था वही रेप पिड़िता नाबालिक लड़की के पिता ने कहा कि अगर दोशियों को तीन महीने के अंदर सजाद ने ही दिलाई गई तो उनका पूरा परिवार आत्मा हत्या कर लेगा बुलन शहर गैंगरेप केस को लेका लोकसभा राज्योसभा में हंगामा हो सकता है सूतरों के मताबिक बीजेपी इस मुद्दे को लोकसभा में शुन्यकाल के दोरान उठाएगी जबकि मायवती की पार्टी बसपा इस मामले को राज्योसभा में उठाएगी सरकार रीन वसूली कानूनों को मजबूत करने के लिए प्रस्तावित एक संशोधन विधायक को आज लोकसभा में चर्चा और पारित कराने के लिए करेगी इसका मकसद देश में कारुबार सुगमता को बढ़ावा देना है सरकार राज्यसभा में ज्यस्टी बिल पेश करने की तयारी में भी है ज्यस्टी बिल पेश करने से पहले प्रधान मंत्री मोदी अपनी तयारी में कोई कसन नहीं चोना चाहते पियम मोदी ने जुयस्टी बिल को लेकर अपनी रणीती को अंतिम रूप देने के लिए वरिष्ट मंत्रियों के साथ बैठक की तालिबान ने अफगानिस्तान की राजधानी काबल में विदेशियों के लिए बने गैस्ट हाउस पर विसफोटकों से भरे ट्रॉक से हमला किया गया इस हमले में किसी नागरिक या विदेशी के हता हत होने की खबर नहीं है लेकिन स्थानिय मीडिया के मताबिक दो फिदाइन हमलावरों को मार गिराया गया है इस हमले से कुछ दिन पहले अफगान राजधानी में बीते 15 साल का सबसे घाटक हमला हुआ था सबाहुए विसफोट की आवाज पूरे शेहर में सुनी थी एक सेक्यूरिटी आफ़िसर ने बताया विसफोट को से भरे एक ट्रक ने नौर्थ गेट गेट हाउस के प्रवेश दुआर पर हमला किया गया नौर्थ गेट उत्तर काबुल में अमेरिका दुआरा संच्वालिद बगराम एबेस के पास थित है और यहां विदेशी कॉन्ट्राक्टर रहते हैं तालिबान ने कहा कि अमेरिकी घुसबेटियों के गेस्ट हाउस पर ट्रक बाम हमले के जरिये उसके लड़ाकों को रॉकेट चालित ग्रेनिट और छोटे हतियार लेकर इस प्रतिष्ठान में घुसने का मौका मिल गया इसलाम की मनमानी वेक्षा करने वाले जाके नायक के खिलाफ मामला दर्ज करने के लिए सुरक्षा एजिंसियों ने आतंकी गतिवीधियों के आरोपी 55 लोगों की लिस्ट बनाई है पिछले एक दशक में देश भर में गिरफतार किये गए इन लोगों ने जाके नायक के भाशनों से प्रेरित होने की बात कबूल की है गौरतलब है कि जुलाई महीने में ठाका कैफे में हुए आतंकी हमले में शामिल एक आतंकी के जाकिर से प्रेरित होने की बात सामने आई थी इसके बाद ग्रेह मंत्राले ने सुरक्ष एजनसियों को जाकिर नाईक की कुंडली खंगालने को कहा था ताकि नाईक के खिलाफ मामला दर्च किया जा सके आतंकी संगठल लश्कर एतायबा के चीफ हाविस साईद ने पाकिस्तान सरकार से कहा है कि पहरत के एक ग्रेह मंत्री राजनाद सिंख को सार्क संमेलन में हिस्टा लेने के लिए तीन अगस्त को पाकिस्तान जाना है जमात ए इसलामी ने हाली में कश्मीर मुद्दे पर All Parties Conference बुलाई थी जुसमें कहा गया कि भारत सरकार कश्मीरियों के आजादी के संगर्ष को आतंगवात का नाम दे कर संयुक्त राष्ट्रे संग और अंतराष्ट्रे समुदाई का इस मुद्दे से ध्यान हटाने की कोशिश कर रही है हफिसाई ने अपनी सरकार और कारोबारियों को सलहादी की भारत के साथ सभी कारोबारी गतिवीदियों को कश्मीर के आजाद होने तक बंद रखा जाना चाहिए साथी पाक पीम नवाज शरीफ से अपिल की है कि राजनाच सिंख को मुल्क में ना आने दिया जाए साओधी अरब में नौकरी छिन जाने के बाद वेरोजगारी और खाने के संकट से जूज रहे भारतियों को भारतिया वानी जैदुतावास ने रविवार को भोजन मुहिया करा कर राहत प्रदान की दुतावास ने ट्विट कर इसकी जानकारी दी दूसरी तरफ प्रभावित भारतियों को इस संकट से उभरने के लिए अगले कुछ दिनों में केंद्रे विदेश राज्यमंत्री वीके सिंग भी खाड़ी देशों का रुख करेंगे जदा में इस हित भारतिय वानिजे दुतावास ने ट्विट कर जानकारी दी कि वानिजे दुतावास ने भारतिय समुदाई के साथ मिलकार भोजन वितरन का कारे सुभा तड़के दो बज का 45 मिनिट पर पूरा किया बताया कि भोजन वितरन के लिए पांच केम्प लगाए गए थे सरकार ने जनदा को बड़ी राहत देते हुए पेट्रोल और डीजल के दामों में भारी कटोती की है जहां पेट्रोल की कीमत में एक दशवलव चार दो रुपाई की कटोती की गई है बही डीजल दो दशवलव चुने एक रुपाई सस्तफ हुआ है ये कीमत आधिराज से लागू हो गई है अंतराश्वे बाजार में लगातार गिरते कच्चे तेल के दामों के वजह से पेट्रोल और डीजल के दामों में कटोती की गई है गौरतलब है कि तेल कमपनी और सरकार महीने में दो बार तेल की कीमतों की समिक्षा करती है और इसके बाद इनके मुले का निर्धारन करती है 9,000 करोर रुपाई के लोन धोका धड़ी के आरोपी विजह मालिया की 700 करोर रुपाई से अधिक की समपती अगले मान निलाम की जाएगी इसमें दिवालिया हो चुकी किंग फिशर एलाइंस के सोफे से लेकर मालिया का नीजवी विमान तक शामिल है एरपोर्ट के पास थिट एलाइंस के मुखाले किंग फिशर हाउस के फरनीचर कार महंगे सोफे यह तक की एक बात रोब की भी निलामी की जाएगी इसके अलावा गोवा में स्थिट किंग फिशर विला अन्य ब्रैंड और ट्रेड मार्क की भी निलामी होगी गोवा के विला में अकसर मालिया की पार्टी आयوجत होती थी कर प्रशासन और बैंकों की ओर से मालिया की संपती निलाम करने की यह दूसरी कोशिश है इसे पहले इन सामानों की निलामी में उचित बोली नहीं लगी थी मायवदी के खिलाफ अभद्र टिपनी करने वाले देशांकर सिंख की पतनी स्वाती सिंख के बयान के बाद लखनों की हजरत गंच पुलिस ने बियस पी नेताओं के खिलाफ पोक्सो एक्ट लगा दिया है बस्पा नेता नसीमुद्दिन सिद्की समेत अन्य कारिकरताओं के खिलाफ दर्ज मुकदमे में पॉसको एक्ट की धारा ग्यारा एक की बडोतरी की गई है बस्पा द्वारा लखनों में प्रदर्शन के दोरान बीजेपी के पूर्फ उपाधे अक्ष दैशरंकर सिंग की पतनी और बेटी के खिलाफ की गया भद्र टिपनी के मामने में रविवार को पुलिस ने स्वाती सिंग और दैशरंकर की मात तेतर देवी का बयान दर्ज कि स्वाती सिंग ने आरोपियों की गिरफतारी की मांग की है वही स्वाती ने पती दैशरंकर सिंग की गिरफतारी के बारे में पूछ जाने पर कहा कि वो अपने पती की लड़ाई नहीं बलकि अपनी लड़ाई लड़ ही है आमादी पार्टी बंजा विदान सबाद चिनाव के मद्द नजर उमीदवारों की पहली सूची आज जारी कर सकती है सूतरों के मताबिक इसे 25 से 40 उमीदवारों को जगा दी जाने की तैयारी है उमिद्वारों के नाम पर आखिरी फैसला पार्टी की राजुनितिक मामलों की समीती को लेना है सूत्रों के मताबिक रविवार को मुखे मंतुरी अर्विंद केजरिवाल के घर पर पी ए सी की एक महतपून बैठक हुई उमिद्वारों के चयन के लिए बकायदा स्क्रीनिंग कमेटी बनाई गई है हाली में आमादी पार्टी की पंजब टीन में लगभग चॉलिस उमिद्वारों की एक लिस्ट पी ए सी को भेची थी उमीदवारों के चयन में हर सीट पर चार से पांच नामों को शामिल किया गया है जिसमें पाजी की ओर से इन सभी नामों की सगहन छानबीन की गई है वरिष्ट वकील और आमादी पार्टी के संस्थापक सदस्य रहे शान्ती भूशन ने दिल्ली के सीम अर्विंद केजरिवाल पर निशान असाते हुए कहा कि उनका दमाग खराब हो गया है वे दिन रात नरेंद्र मोदी को गाली देते रहते हैं हाली में केजरिवाल दुवारा पिये मोदी को लेकर दिये गए बयान पर श्वान्ती भूशन ने कहा कि केजरिवाल का मोदी पर हत्या कराने वाला बयान मनिश सिसोधिया का आइडिया था केजरिवाल के पूर्व साथ ही ने कहा किवे केजरिवाल को ठीक से नहीं पहचान पाए उसने आमादी पार्टी को सिंगल मैन पार्टी बना दिया है केजरिवाल के पास मोदी को गाली देने का यही काम रह गया है नसजी में परमानू अप्रसार संधी नपिटी का हवाला देकर भारत की सदसता का विरोध करने वाले चीन ने खुद इसका उलंगन किया है ताज़ा रिपोर्ट के मताबिक चीन ने 2010 में हुए नपिटी रिवियू कॉन्फरेंस के दौरान रखे गई प्रस्ताव का उलंगन करते हुए पाकिस्तान को न्यूकलियर रियाक्ट मुहिया कराए हैं ताज़ा रिपोर्ट के मताबिक चीन ने 2010 में हुए नपिटी रिवियू कॉन्फरेंस के दौरान रखे गई प्रस्ताव का उलंगन करते हुए पाकिस्तान को न्यूकलियर रियाक्टर मुहिया कराए है इस बात का खुलासा Arms Control Association द्वारा जारी किये गए हालिया रिपोर्ट में हुआ है A.C.A. ने पाक चीन के बीच हुए इस डील को N.P.T. का उलंगन करार दिया है रिपोर्ट में कहा पाकिस्तान जैसा देश जो की अंतराश्य परमानू उर्जा एजनसी के तैमानकों के तहत नहीं आता उसे रियाक्टर्स मुहिया कराना सीधे तोर पर N.P.T. का उलंगन होगा रिपोर्ट में कहा पाकिस्तान जैसा देश जो की अंतराश्य परमानू उर्जा एजंसी के तैय मानकों के तहत नहीं आता उसे रियाक्टरस मुहिया कराना सीधे तोर पर एनपीटी का उलंगन है उत्राखन के 6 जिलों में अगले 24 घंडे भारी बारिश का अलर्ट ज़ारी किया गया है मौसम विभाग के मताबिक अन्ने हिस्सों में भी हल्की सी मध्यम बारिश हो सकती है नहरादुन सहित प्रदेश में कई हिस्सों में रविवार को अच्छी बारिश हुई राजधानी के आदे हिस्से में दिन में करीब 10 मीमी बारिश के बाद शाम को पूरे शेहर में बारिश होने से मौसम ठंडा हो गया मौसम विभाग के निदेशक बिकरम सिंग ने बताया कि नैनिताल, अलमोडा, उध्धम, सिंग, नगर, पोड़ी, देहरादुन और हरिदवार में सोंवार की सुभा से आगामी 24 घंटे भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है उन्होंने बताया कि कई स्थानों पर बारिश से बचाव के लिए अपील की गई है प्रदेश सरकार को भी आगा किया गया है राजानी में बादल चाय रहेंगे, कई जगाओं पर बारिश होगी स्पेन में सेमी हाइज स्पीड टेल्को ट्रेन का आज नई दिल्ली और मुंबई सेंट्रूल के बीच पहला ट्राइल शुरू हो गया है तेल्को ट्रेन आज शाम साथ बच कर पचपन मिनिट पर नई दिल्ली से मुंबई सेंट्रूल के लिए रवाना की जाएगी ट्राइल के दौरान इस ट्रेन पर आज डी एस ओ के इंजिनियर रेलवे की अधिकारी और स्पेन से आए इंजिनियर्स की टीम रहेगी नई दिल्ली से चलकर पलवल मथुरा कोटा रतलाम सूरत होते हुए स्पैनिश डिबो की ये ट्रेन दो अगस्ट को सुभा दस बजे मुंबई सेंट्रल पहुँच जाएगी नई दिल्ली मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन के बीच टेल को ट्रेन का पहला ट्राइल रन 130 किलोमीटर प्रति घंटे की अधिक्तम स्पीट से होगा वही तीन अगस्ट को मुंबई सेंट्रल नई दिल्ली के बीच का दूसरा ट्राइल रन भी 130 किलो मीटर फ्रती घंटे की स्पीच से ही होगा लोकेश राहुल के करियर के तीसरे शतक की बदालत भारतिय क्रिकेट टीम ने शबीना पार्क मैदान पर वेस्ट इंडीज के साथ जारी चार मैचों की सीरीज के पहले टेस्ट के दूसरे दिर रविवार का खेल खतम होने तक अपनी पहली पारी में पांच विकेट के नुकसान पर 358 रन बना लिये हैं भारत को पहली पारी के अधार पर 162 रनों की बढ़त मिली है उसने मेजबान टीम की पहली पारी 196 रनों पार समेट दी थी दिन का खेल खतम होने तक उपकप्तान अजेंग रहाने 42 और रिदिमान साहा 17 रन बनाकर नाबाद लोटे दोनों के बीच छटे विकेट के लिए 31 रनों की साजुदारी हो चुकी है भारत ने 125 ओवरों का सामना किया है भारत ने पहले दिन स्टम्स तक एक विकेट के नुकसान पर 126 रन बनाए थी दिन का खेल खतम होने तक राहुल पच्चतर और चेतेश्वर पुजारा 18 रनों पर नाबाद लोटे खबरों के सफर में फलहाल इतना ही देश दुनिया की पलपल की खबरे हम आप तक पहुचाएंगे एक नए अंदाज में आपके मुबाइल फोन के माध्यम से तो आप जुड़ रही मेटो टीवी से नमस्कार